Hello friends, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel Study26 पे। और आज के वीडियो के माध्यम से दोस्तों देखने का प्रयास करेंगे, जो आप BA first semester के बच्चे होंगे, जिन्होंने कोई भी सब्जेक्ट लिया हो उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपके syllabus में एक चीज़ का मेंशन किया गया है, यानी एक पेपर है आपका स्किल एनहांसमेंट कोर्स, यानी SEC 1 जिसको रखा गया है। तो इसमें आपको कुछ स्किल सीखना है आपको, कि उससे कैसे आप स्किल सीख के अपने जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं या उससे आप जीवन को बेहतर बना सकते हैं, तो उन्हीं चीज़ों को पढ़ना है इसके अंतर्गत। तो उसमें कोर्स का टाइटल है, यानी जिस कोर्स के बारे में जिसका syllabus आज डिस्कस करने वाले हैं, communication in everyday in life, यानी आपके जीवन में संचार की भूमिका, यानी संप्रेषण का महत्व आपके जीवन में क्या है और प्रत्येक दिन के जीवन में, तो उन्हीं को देखना है आज। तो चलिए उनको समझते हैं। तो इसमें जो यूनिट है बच्चों, वह लगभग देख लीजिए कितना यूनिट है, लगभग 5 यूनिट है। और पांचों यूनिट में जो सेक्शन है, यानी जो टॉपिक है, उनको अब देखते हैं कि आखिर आपको पढ़ना क्या क्या है। तो इसकी बहुत डिमांड थी बच्चों की कि सर बता दीजिए थोड़ा communication वाला, तो इसलिए हमने इसको लिया है और इसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं आज। अगर आप अच्छी प्रतिक्रिया देंगे, यानी सकारात्मक आपकी प्रतिक्रिया होगी, आप अगर चाहते हैं कि ये कोर्स को मतलब जल्द से कवर करा दिया जाए जल्दी से, तो आपको कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करना है कि सर हाँ हमें पढ़ना है, आप इसका रेगुलर कराइए, तो हम इसको रेगुलर करा देंगे। अन्यथा जैसे भी तैयारी करनी हो आप खुद ही कर लीजिएगा, फिर तो हम फिर इसकी तैयारी नहीं करा पाएंगे और ना ही कराएंगे फिर। तो फिर देखिए कि इसमें यूनिट फर्स्ट में आखिर है क्या। तो देखिए फर्स्ट यूनिट जो है, तो उसमें देखिए इसमें बताया गया theory of communication. Unit first का नाम ही रखा है थ्योरी ऑफ communication, यानी communication जो आप करते हैं, यानी जो संप्रेषण करते हैं, यानी communication है क्या। तो सबसे पहले ये अगर इस टॉपिक को देखिएगा तो इसका मतलब होता है कि आप अपनी बातों को, यानी अपने विचारों को जब किसी के सामने रखते हैं और दूसरे के विचारों को जब सुनते हैं ना, तो इसी को बोला जाता है communication. ये पूरा जो प्रोसेस है, यानी मान लीजिए कि आप एक इंसान हैं, आपने कुछ किसी को कहा और फिर इस इंसान ने दूसरा जो इंसान बी है इसके द्वारा कुछ प्रतिक्रिया दी गई ए को, तो ये घूम के यहाँ जब आएगा तो यही होता है communication. तो इसी के बारे में आपको जानना है। communication को हिंदी में बोलते हैं संप्रेषण। तो इसके पहले मीनिंग को हम लोग समझेंगे, फिर इसके फ्यूचर को समझेंगे, फिर इसके यूज यानी इसके उपयोग को समझेंगे। यानी पहले मीनिंग का अर्थ होता है, मीनिंग का मतलब होता है अर्थ, इसके समझेंगे, फिर इसके फ्यूचर, इसके जो इम्पोर्टेंस है उसको देखेंगे। फिर इसका यूज कहाँ कहाँ होता है, फिर इसका एक साइकिल होता है, यानी कि जो communication है वो सेंडर से शुरू होता है और वो रिसीवर तक जाता है, यानी रिसीव करने वाले तक जाता है। तो उस चीज़ को देखेंगे कि सेंडर से कैसे ये आरंभ होता है और रिसीवर तक कैसे पहुंचता है, तो उसको हम लोग देखेंगे। फिर इसमें फीडबैक का होता है कि प्रतिपुष्टि, हिंदी में इसको बोलते हैं प्रतिपुष्टि, तो वो कैसे लोग देता है। और फिर देखिए एडवांटेज इसका, यानी कि इसका जो है इसका लाभ क्या होता है, तो उस चीज़ को देखेंगे। communication का अर्थ, उसके बाद इसका फ्यूचर, उसके बाद इसका उपयोग, उसके साइकिल को देखेंगे, यानी उसका जो एक प्रोसेस है लीनियर प्रोसेस, तो उसको देखेंगे। फिर इसका फीडबैक यानी इसका प्रतिपुष्टि कैसे देते हैं हम लोग। मान लीजिए फीडबैक इसका ये हुआ ना कि आपको कोई मैसेज भेजा और आप उस मैसेज के जवाब में कुछ लिख के भेज दिए, यानी या बोल के भेज दिए, तो उसी को बोलते हैं फीडबैक। और फिर होता है एडवांटेज का मतलब होता है इसका क्या लाभ होता है, तो इन तमाम चीज़ों को देखेंगे। उसके बाद इसमें देखना है हम लोग को बैरियर्स, यानी जब आप communication किसी से करते हैं तो उसके बीच में जो बाधा आती है उसको मतलब वो कौन कौन सी बाधाएं आती है हमारे communication के बीच में, तो उन चीज़ों को यहाँ देखेंगे। फिर देखिएगा इसी में देखते हैं 7 C's of communication, यानी communication में बच्चों 7 C's का यूज होता है। एक communication तभी पूरा माना जाता है जब उसमें 7 C, मतलब एक नियम है 7 C, यानी 7 प्रकार के C से संबंधित 7 नाम होंगे, उसी को पढ़ना है इसमें कि वो 7 नाम क्या हैं और उसका यूज हमारे जीवन में किस तरह है, तो वही चीज़ को देखना है इसके अंतर्गत। तो वो मतलब communication के रिलेटेड में उससे संबंधित हम लोग उस चीज़ को यूनिट फर्स्ट में देखेंगे। फिर देखिए यूनिट सेकेंड आता है, तो इसमें आता है लिसनिंग स्किल, यानी सुनने की जो आपकी आदत होनी चाहिए या चीज़ें होनी चाहिए। जैसे हम कुछ बोल रहे हैं अभी तो आप सुन रहे हैं, तो ये स्किल कैसे एनहांस किया जाए, यानी इसका कैसे आपको डेवलपमेंट किया जाए कि सुनने का स्किल आप में डेवलप हो सके, तो उसको देखना होगा इसमें। और उसके बाद देखना है नेटिक्वेट्स, इसके बारे में सुनेंगे। फिर audio video listening and discussion, यानी इसका मतलब होता है audio book listening and discussion, यानी देखिएगा जो व्यक्ति देख के पढ़ नहीं सकते ना, तो उनके लिए ये डिवाइस बनाया गया है कि उनके लिए जो आज मोबाइल का यूज होता है उसी में ऑडियो बुक होता है। ऑडियो का मतलब होता है जो किताबें लिखी गई है किताबों में, उन्हीं चीज़ को बोल बोल के कोई व्यक्ति उसमें रिकॉर्ड करता है और वही चीज़ सभी बच्चों को दे दिया जाता है जो कि नहीं देख सकते हैं, तो और जो देख भी सकते हैं उनके लिए भी ये इम्पोर्टेंट है। तो उसको हम लोग देखेंगे कि ऑडियो बुक लिसनिंग और डिस्कशन इसका कैसे समझना चाहिए या जानना चाहिए हमारे लिए। फिर इसका not talking जो होता है उसके ऊपर, यानी कोई भी बिंदु है या कोई भी विषय है उसके ऊपर जो टॉकिंग किया जाता है, यानी उस पर जो वाद विवाद होता है उसके बारे में हम लोगों को यहाँ सीखना है या समझना है। तो ये देखिए ये टॉपिक बहुत शानदार है और बहुत अच्छा भी है। ये टॉपिक कहिएगा तो हम पढ़ा देंगे, बहुत अच्छा भी पढ़ाएंगे, चूँकि इसमें हमारा जब हमने लेक्चररशिप का एग्ज़ाम को निकाला था उसमें एक पेपर यही होता है, आपको इसमें communication ही पढ़ना होता है, तो वही चीज़ यहाँ पे है। तो अगर आपकी इच्छा होगी तो पढ़ा देंगे, अन्यथा आप जैसे पढ़ना हो पढ़ लीजिएगा। फिर देखिए थर्ड यूनिट जो है उसमें स्पीकिंग स्किल यानी बोलने का तरीका कैसे एनहांस कीजिए, यानी कि उसमें विकसित कीजिए। आप कोई भी चीज़ कैसे बोलिएगा, ये बोलने का तरीका क्या क्या होता है उसको पढ़ना है इसमें। इसमें होता है क्या, देखिए इसमें होता है ओरल प्रेजेंटेशन, यानी बोल के, ओरल का मतलब बोल के, तो उसमें मौखिक रूप से आप किसी चीज़ का प्रेजेंटेशन कैसे दीजिएगा। तो उसमें होता है ऑडियो विजुअल, मतलब ऑडियो और विजुअल एड्स, यानी कि इसके लिए सहायक कुछ सामग्री होती है जिसको मतलब बोलने से संबंधित हो। फिर विजुअल का मतलब होता है देखने से संबंधित हो, उनका प्रयोग कैसे होगा। फिर ऑडियंस कैसे होते हैं, फिर उसका फीडबैक यानी उसकी प्रतिपुष्टि आपको कैसे मिलती है, यानी उसका जो फीडबैक, मान लीजिए आपसे हम पूछे कि हम अभी क्लास कराए तो बोलिए आपको अच्छा लगा या बुरा लगा, तो आप कुछ फीडबैक दीजिएगा कि सर हाँ अच्छा लगा या बुरा लगा। तो ये जो फीडबैक आप दीजिएगा ना, इसी को बोलते हैं, यानी प्रतिपुष्टि इसको बोलते हैं कि आपने जो हमको रिप्लाई दिया इसी को बोलते हैं प्रतिपुष्टि या फीडबैक। तो इसको आपको यहाँ पे देखना होगा। फिर देखिए इसी में डिलीवरी ऑफ प्रेजेंटेशन, उसके बाद हेडलाइनिंग क्वेश्चंस, यानी कि इसमें जो आप प्रेजेंटेशन करेंगे, यानी कोई भी चीज़, कोई मुद्दा आपको दिया जाएगा उसको आपको जो बताना है तो उसका जो प्रेजेंटेशन करेंगे वो कैसे करना है इसको देखना होगा। फिर हेडलाइनिंग क्वेश्चंस, यानी जो मुद्दा आप बता रहे हैं उससे संबंधित कुछ प्रश्न हैं तो उसको कैसे आप बच्चों के सामने यानी किसी के सामने आप एराइज कीजिएगा या पूछिएगा या जानिएगा, तो यह भी चीज़ इसमें आपको सीखना है। उसके बाद देखिए ग्रुप डिस्कशन आपको सीखना है इसमें, जैसे कल्चर है, उसके बाद हिस्ट्री है, कल्चर एंड हिस्ट्री के बारे में, करंट अफेयर के बारे में, फिर सोसाइटी एंड रिलेटेड मतलब सोसाइटी से रिलेटेड चीज़ों के बारे में। यानी ग्रुप डिस्कशन क्या होता है, वाद विवाद, यानी अपने समूह में वाद विवाद कैसे किया जाए नहीं किया जाए, उन चीज़ों को यहाँ समझेंगे, तो वो टॉपिक आपका है। फिर देखिए पब्लिक स्पीकिंग, पब्लिक स्पीच और एक्सटम्पोर, तो ये दोनों ही चीज़ को देखना है आपको। ये इसमें सही से नहीं दिख रहा था इसलिए हमने इसको इस तरह पढ़ा, तो ये ध्यान रखिएगा एक्सटम्पोर। तो ये पब्लिक स्पीकिंग आपको देखना है कि पब्लिक के सामने आप कैसे बोलिएगा, अपना विचार कैसे रखिएगा, तो उन चीज़ को देखिएगा। फिर इसी में है इंटरव्यू और पर्सनल जो होता है, इंटरव्यू जो आप देते हैं साक्षात्कार, उनके बारे में, कन्वर्सेशन और पब्लिक, ये तीनों ही चीज़ को देखना है। कन्वर्सेशन का होता है जिसमें आप चीज़ों को रख रहे हो, अपने विचार को रख रहे हो या बात कर रहे हो किसी से, तो उसी को बोलते हैं कन्वर्सेशन। और पब्लिक मतलब होता है जनता, तो जिनके जनता के सामने जो अपना आप कन्वर्सेशन रखेंगे तो उनको यहाँ पे पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें आपका थर्ड टॉपिक में था। उसके फोर्थ टॉपिक जो है उसमें रीडिंग स्किल को एनहांस करना है, यानी कि कैसे आप रीडिंग स्किल को अच्छा कर सकते हैं, यानी पढ़ने का तरीका आपको कैसे अच्छा करना है उन्हीं चीज़ों को देखना है। जैसे स्कैनिंग है, क्लोज रीडिंग है, उसका स्कीमिंग है। क्लोज रीडिंग मतलब जो कि एकदम कह सकते हो उसको क्या एकदम बंद के जो पढ़ाई होता है ना, या जिसको हम लोग सीखते हैं, तो उन्हीं चीज़ों को यहाँ सीखना है। तो उन तमाम चीज़ों को यहाँ पे यूनिट 4 में आपको सीधा बोल रहा है कि आपको रीडिंग स्किल को ठीक करने के बारे में पढ़ना है। उसके बाद देखिए यूनिट 5 में आपको राइटिंग स्किल के बारे में पढ़ना है कि ऐसे राइटिंग कैसे करना है, नोट मेकिंग यानी नोट जो आप बनाते हैं उसको कैसे बनाना है, फिर आपको जो है पैराग्राफ कैसे लिखना है, फिर आपको समरी किसी चीज़ का लिखना है तो वो कैसे लिखिएगा, आप किसी के ऊपर आप लेख लिखिएगा तो वो कैसे होगा, फिर ये तमाम चीज़ें इसके अंतर्गत आपको पढ़ना है ये राइटिंग स्किल में। उसके बाद लेटर राइटिंग यानी लेटर आपको कैसे कैसे लिखना है, फिर लेटर का जो प्रकार होता है उसको देखना है, फिर रिपोर्ट कैसे आपको तैयार करना है, न्यूज़पेपर आपको कैसे लिखना है यानी कोई न्यूज़ लिखना है तो वो कैसे लिखिएगा, किसी भी चीज़ का उसका एनालिसिस यानी कि उसका मूल्यांकन कैसे कीजिएगा, इंटरप्रिटेशन यानी एक दूसरे चीज़ से उसको जोड़िएगा कैसे, यानी कोई ज्ञान है, कोई भी आप चीज़ को जानते हैं उसको दूसरे चीज़ से कैसे जोड़िएगा, इन तमाम चीज़ों को आपको यहाँ पढ़ना है। तो ये आपका मेनली ये जो syllabus है ये बहुत अच्छा syllabus है। ये आपको एक तरह से सीधा सीधा ये बताने का प्रयास ये कर रहा है कि आपको कैसे communication जो आप डेली दिन मतलब आप किसी व्यक्ति से बोल रहे हो या अपने माता पिता से कैसे बात करते हैं, तो वो चीज़ में कैसे सुधार कीजिएगा, उन्हीं चीज़ों को सीखना है। यानी communication स्किल को आपको कैसे डेवलप करना है, तो वो चीज़, ताकि आप इंटरव्यू कभी दें तो आपका इंटरव्यू अच्छा हो, आप कोई न्यूज़ आर्टिकल लिखें या फिर पढ़ें तो उनको पढ़ने का तरीका आपके पास अच्छा होना चाहिए। उन चीज़ों को ही आपको पढ़ना है। अगर आपकी ये डिमांड होगी कि हाँ सर हमको पढ़ना है तो इसको हम कंटिन्यू कराएंगे, अन्यथा आप जैसे पढ़ना हो पढ़ लीजिएगा। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको लगे कि हाँ पढ़ना है तो आप कमेंट ज़रूर करेंगे। और उसके अलावा अगर आप इतिहास, ज्योग्राफी और पॉलिटी, हिंदी और इसके अलावा स्वच्छ भारत जो आपके syllabus में है, इन तमाम विषयों की तैयारी भी करते हैं या करने वाले हों तो आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि ये तमाम विषय की तैयारी हम शुरू करा चुके हैं और कई एक इस पे लेक्चर आ चुका है। निःशुल्क तैयारी है, आप निःशुल्क रूप से इसको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। और बाकी आपको सारी चीज़ों की जानकारी समय समय पर दे दी जाएगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।